हमने देखा कि किस प्रकार रोकड़ बही के डेबिट शेष के आधार पर और रोकड़ बही के क्रेडिट शेष के आधार पर बैंक समाधान विवरण बनाया जाता है। बैंक समाधान विवरण बनाने की एक ये रीति थी जिसमें हम एक फॉर्मेट के आधार पर प्लस और माइनस के नियमों को फॉलो करते हुए बैंक समाधान तैयार करते हैं। आइए एक नज़र बैंक समाधान विवरण बनाने की दूसरी रीति पर डालें, जबकि कॉन्सेप्ट हम प्लस माइनस का वही फॉलो करते हैं जो अब तक हमने देखा, लेकिन प्रारूप जो होता है वो बदल जाता है। यहाँ पर हमको जो विशेष तौर पर ध्यान रखने योग्य बातें हैं वो होंगी। सबसे पहले तो हमको देखना है कि इस विधि से जब हम बैंक समाधान विवरण बनाएँगे तो यहाँ पर जैसे कि हम पहले करते थे पासबुक के डेबिट या क्रेडिट शेष के आधार पर या रोकड़ बही के डेबिट या क्रेडिट शेष के आधार पर, सभी चारों आधारों पर हम बैंक समाधान विवरण बना सकते हैं। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात कि बैंक समाधान विवरण बनाते समय कुछ लेखांकन संबंधी नियमों को हमको फॉलो करना है। कौन-कौन से नियम होंगे? पहला ये होगा कि यदि रोकड़ बही का प्रारंभिक शेष डेबिट दिखा रहा है, कैश बुक का डेबिट बैलेंस दिखा रहा है, तो ऐसी कंडीशन में जो प्रारूप या आपके सामने जो प्रारूप दिख रहा है जिसमें हम एक डेट के बाद पर्टिकुलर लिखते हैं, फिर प्लस का एक कॉलम बनाते हैं और एक माइनस का कॉलम बनाते हैं। तो अगर फर्स्ट कंडीशन आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके प्रश्न में रोकड़ बही का जो डेबिट शेष है वो बता रहा है, तो ये जो डेबिट शेष वाली अमाउंट है ये प्लस के कॉलम में जाएगी या आधार बनेगी, ये बेसिक अमाउंट होगी। दूसरी कंडीशन, अगर रोकड़ बही का क्रेडिट शेष बता रहा है तो क्रेडिट शेष की जो अमाउंट होगी वो इस प्रारूप के माइनस साइड में उसको हम लिखेंगे। अब वो कंडीशन जबकि पासबुक के शेष के आधार पर बैंक समाधान विवरण बनाना हो तो प्रारूप हमारा यही रहेगा, डेट रहेगा, पर्टिकुलर रहेगा, प्लस का कॉलम रहेगा और माइनस का कॉलम रहेगा। दो नियम यहाँ पर भी लागू होते हैं जब पासबुक का डेबिट शेष हो और जब पासबुक का क्रेडिट शेष हो। तो फर्स्ट कंडीशन, जबकि पासबुक का प्रारंभिक शेष जो हो वो डेबिट हो, अगर प्रश्न में पासबुक का प्रारंभिक शेष दिया गया है और उसके आधार पर हमको बैंक समाधान विवरण बनाना है तो ये जो डेबिट शेष की अमाउंट होगी वो माइनस वाले कॉलम में जाएगी। फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन, अगर पासबुक का क्रेडिट शेष है तो क्रेडिट शेष की जो अमाउंट है वो प्लस वाले कॉलम में जाएगी। तो आधार को बस हमको याद रखना है और बाकी प्लस और माइनस के जो नियम है वो हम वही फॉलो करेंगे जो कि हम अभी तक करते आए हैं। तो आइए, ये जो दूसरी पद्धति है इसमें पासबुक के शेष के आधार पर किस प्रकार हम प्रश्न बनाएंगे, इनसे संबंधित हम प्रश्नों पर एक नजर डालें।
रोकड़ बही के अनुसार बैंक अधिविकर्ष या ओवरड्राफ्ट बारह सौ रुपए इकतीस मार्च 2000 को था। बैंक समाधान विवरण पत्र बनाइए। पहला, बैंक संग्रह के लिए पंद्रह सौ रुपए के चेक भेजे गए, केवल नौ सौ रुपए का चेक संग्रहित हुआ। दूसरा, छब्बीस सौ रुपए के चेक निर्गमित किए गए, पर भुगतान के लिए 31 मार्च 2000 तक प्रस्तुत नहीं किए गए। तीसरा, पासबुक के अधिविकर्ष के ब्याज के रूप में साठ रुपए विकलित किए गए। चौथा, पाँच सौ रुपए पासबुक में गलत जमा क्रेडिट किए गए। पांचवा, छह सौ पचास रुपए चेक संग्रह के लिए बैंक भेजे गए, उनका संग्रह 10 अप्रैल 2000 को हुआ। इस क्वेश्चन में जो बेस दिया है BANK RECONCILIATION STATEMENT बनाने का, उसमें हम देख रहे हैं रोकड़ बही के अनुसार क्रेडिट शेष यानी कि अधिविकर्ष दिया गया है, और जब हम सेकंड मेथड से इसको बनाएँगे तो ये घटाने की रकम यानी कि माइनस वाले कॉलम में आ जाएगा 1200। और फिर हम देख रहे हैं फर्स्ट पॉइंट में दिया गया है बैंक संग्रह के लिए पंद्रह सौ रुपए के चेक भेजे गए, लेकिन केवल नौ सौ रुपए के चेक संग्रहित हुए। इसका मतलब ये है कि संग्रह के लिए छह सौ रुपए के चेक ऐसे हैं जो संग्रह के लिए भेजे गए लेकिन असंग्रहित रहे, तो केवल छह सौ रुपए के चेक को ही हम यहाँ पर शामिल करेंगे। और ये हम फर्स्ट पॉइंट पे लिखेंगे संग्रह हेतु भेजे गए चेक असंग्रहित। लेकिन इस प्रश्न में संग्रह हेतु भेजे गए असंग्रहित के दो पॉइंट हैं, जैसे कि हम देख रहे हैं फिफ्थ पॉइंट में भी बिल्कुल यही हेडिंग दी गई है, तो वहाँ पर जो अमाउंट दी गई है 650 उसको भी हम इस कॉलम में ही ऐड करके लिखेंगे, यानी कि टोटल 600 प्लस 650 1250 के अमाउंट को हम माइनस कॉलम में लिखेंगे। सेकेंड पॉइंट में दिया गया है 2600 के चेक निर्गमित किए गए पर भुगतान के लिए 31 मार्च 2000 तक प्रस्तुत नहीं किए गए। इसका मतलब ये है कि BANK RECONCILIATION STATEMENT बनाने की तिथि तक ये 2600 का चेक जो है वो बैंक में प्रस्तुत नहीं किया गया। टेबल को अगर हम देखें तो ये पॉइंट आएगा निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत के अंतर्गत, और जबकि रोकड़ बही का अधिविकर्ष शेष है तो ये पॉइंट माइनस में आ जाएगा, तो माइनस में हम यहाँ पर लिखेंगे निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत। अगले पॉइंट में हम देख रहे हैं कि पासबुक में अधिविकर्ष के ब्याज के रूप में साठ रुपए विकलित किए गए। अब क्योंकि यहाँ पर पासबुक ने अधिविकर्ष पर ब्याज लगाया है, दिए हैं, यानी कि ये माइनस का पॉइंट है, और इस पॉइंट को हम, अ, माइनस कॉलम में लिखेंगे, विवरण में हम लिखेंगे अधिविकर्ष पर ब्याज लगाया गया, और माइनस कॉलम में हम सिक्सटी रुपीज से इसकी एंट्री करेंगे।
फोर्थ पॉइंट है, पाँच सौ रुपए पासबुक में गलत जमा यानी कि क्रेडिट किए गए। टेबल में हम देख रहे हैं कि जब भी हम पासबुक में कोई अमाउंट गलत लिख देते हैं तो वापस हम उसको एडजस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि क्रेडिट किया गया है ये फाइव हंड्रेड रुपीज तो माइनस में हम उसको लिखकर एडजस्ट कर लेंगे। और यहाँ हम विवरण में लिखेंगे पासबुक में की गई गलत प्रविष्टि और 500 के अमाउंट को हम माइनस में लिख देंगे। टोटल जो एडजस्टमेंट यहाँ पर दिए गए थे वो हमने लिख लिए हैं। अब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। प्लस में हमारे पास जो पॉइंट्स है उनका टोटल है 3010 और माइनस में जो पॉइंट है वो है केवल 2600। इसको हम माइनस कर देते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है 410 और ये आएगा पासबुक के शेष के आधार पर, क्योंकि हमने जो बेस माना है BANK RECONCILIATION STATEMENT का वो है रोकड़ बही के अनुसार अधिविकर्ष। रोकड़ बही के अनुसार शेष सात हजार आठ सौ रुपए है। रोकड़ बही व पासबुक की तुलना करने पर निम्न विचलन पाए गए। पहला, चेक जो जमा किए गए परंतु संग्रहित नहीं हुए तीन हजार। दूसरा, निर्गमित चेक जिन्हें प्रस्तुत नहीं किया गया पंद्रह सौ। तीसरा, बैंक द्वारा बीमे की किस्त का भुगतान दो हजार। चौथा, बैंक द्वारा बैंक ब्याज जमा किया गया चार सौ। पांचवा, बैंक शुल्क सौ रुपए। छठवां, ग्राहक द्वारा खाते में सीधा भुगतान चार हजार। इस प्रश्न में जो आधार है हमारा वो है रोकड़ बही के अनुसार शेष यानी balance as per the cash book, और इसके आधार पर जब हम बैंक समाधान विवरण तैयार करेंगे तो यहाँ पर क्योंकि हमको ये देखना है कि किस किस अमाउंट को प्लस किया जाना है और किस किस अमाउंट को माइनस किया जाना है, केवल उसका विवरण हमको यहाँ पर दर्शाना है। तो यहाँ पर जो पहला पॉइंट है cheque deposited in bank but not credited, cheque जो जमा किए गए परंतु संग्रहित नहीं हुए, आ, उसको हम देख रहे हैं क्योंकि ये जो पॉइंट है हमने जो टेबल देखा था उसके अकॉर्डिंग इस कंडीशन में ये लेस होगा, माइनस होगा। आ, तो सबसे पहले हम लिखेंगे लेस के अंतर्गत cheque deposited but not credited in the passbook और माइनस वाले कॉलम में हम इसकी अमाउंट लिखेंगे थ्री थाउजेंड। नेक्स्ट जो हम देख रहे हैं जिसके अंतर्गत दिया गया है cheque issued but not yet present for payment, निर्गमित चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं किए गए। अब क्योंकि हमको बेस देखना है, बेस हमारा है balance as per cash book, तो इस कंडीशन में अगर चेक निर्गमित किए गए लेकिन भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं किए गए हैं तो ये प्लस का पॉइंट है, ऐड का पॉइंट है। तो यहाँ पर हम इसको ऐड कर देंगे और प्लस आइटम वाले कॉलम में 1500 से हम इसकी एंट्री करेंगे।
नेक्स्ट जो पॉइंट है जिसके अंतर्गत insurance premium paid by the bank, bank द्वारा बीमे की किस्त का भुगतान किया गया है 2000 और क्योंकि हमारा बेस है यहाँ पर balance as per cash book और इसके आधार और इसके अंतर्गत अगर बैंक द्वारा किसी भी किस्त का भुगतान किया जाता है तो ये जो पॉइंट है लेस हो जाता है इसमें से, तो इसे हम लेस कॉलम में लिखेंगे insurance premium but insurance premium paid by bank 2000। फिर हम नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर बैंक द्वारा बैंक ब्याज जमा किया गया। हमको बहुत ध्यान रखना है यहाँ पे कि बैंक इंटरेस्ट क्रेडिटेड जमा किया जा रहा है बैंक में, तो इस कंडीशन में क्योंकि वो जमा कर रहा है तो इंक्रीज होगी अमाउंट, बढ़ेगी, तो हम इसको ऐड वाले कॉलम में लिखेंगे add bank allowed interested, add bank allowed interest 400। उसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है बैंक चार्जेस। अब क्योंकि ये चार्जेस है लगाया गया है, माइनस होगा, कम होगी अमाउंट यहाँ पर, इसलिए हम इसको लेस के कॉलम में लिखेंगे बैंक डेबिटेड चार्जेस 100। नेक्स्ट यहाँ पर हम देख रहे हैं ग्राहक द्वारा जो अमाउंट है वो सीधे के सीधे भुगतान कर दी गई, directly deposited by a customer. तो क्योंकि डायरेक्ट ये अकाउंट में डिपॉजिट हो गई है, प्लस हो जाएगा, बढ़ जाएगी अमाउंट, तो इसको हम ऐड में लिखेंगे bank amount directly deposited by customer 4000। और अब यहाँ पर जो बैलेंस आता है इसका, अगर हम प्लस और माइनस दोनों का डिफरेंस निकालें, दोनों को बैलेंस करें, तो जो बैलेंस आता है वो माइनस, तो जो बैलेंस आता है 8600 का, उसको हम आंसर में लिखेंगे balance as per the passbook credit side में, क्योंकि प्लस का जो आइटम है वो ज्यादा है और माइनस का जो आइटम है कम है, तो क्रेडिट का आइटम ये माना जाएगा, माइनस में हम इसको लिखेंगे। एक बात का यहाँ हमको विशेष ध्यान रखना है कि अगर जो हमारा क्वेश्चन बनाने का जो बेस है वो balance as per cash book है, तो आंसर का जो डिफरेंस आएगा वो balance as per passbook credit आएगा। निम्न सूचना से बैंक समाधान विवरण बनाइए। पहला, रोकड़ बही के अनुसार 31 दिसंबर 2016 को अधिविकर्ष 10,000। दूसरा, उपरोक्त समयावधि के लिए बैंक शुल्क 100 रुपए। तीसरा, अधिविकर्ष पर 6 माह का ब्याज 380 रुपए, जो कि 31 दिसंबर 2016 को पासबुक के नाम में दर्शाया गया। चौथा, निवेश पर ब्याज 600 रुपए जो बैंक द्वारा संग्रहित कर खाते में जमा किया गया। पांचवा, चेक निर्गमित किया गया परंतु 2150 रुपए की राशि 31 दिसंबर 2016 के पूर्व भुनाई नहीं गई।
छठवा, बैंक में जमा ग्यारह सौ रुपए के चेक जो कि 31 दिसंबर 2016 के पूर्व संग्रहित नहीं हुए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि आधार जो है हमारा BANK RECONCILIATION STATEMENT बनाने का वो है overdraft as per the cash book. स्पष्ट रूप से यहाँ दिया गया है कि रोकड़ बही के अनुसार जो शेष है वो अधिविकर्ष शेष है, जिसे हम माइनस कॉलम में लिखेंगे और उसके बाद क्योंकि अधिविकर्ष शेष है इसलिए हम उसको माइनस कॉलम में लिखे हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से आइटम जुड़ेंगे और कौन-कौन से घटेंगे। तो सबसे फर्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो हो जाएगा बैंक चार्जेस जो लगाए गए हैं, क्योंकि बैंक चार्जेस है, डेबिट चार्जेस है, तो क्योंकि घट जाएँगे हमारी जमा राशि में से, इसलिए हम इसको लेस में डालेंगे और 100 से हम इसकी एंट्री करेंगे, 100 रुपीज लेस करेंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा वो है अधिविकर्ष पर छह माह का ब्याज तीन सौ अस्सी रुपए, interest on overdraft for six month. और ये जो तीन सौ अस्सी रुपए जो ब्याज की राशि थी उसको हम 31 दिसंबर 2016 को पासबुक के डेबिट साइड में हमने इसको दर्शाया है। तो हम अपना टेबल देखते हैं अगर प्लस माइनस के लिए, तो यहाँ पे हम पाते हैं कि ये जो अमाउंट है जो कि बैंक द्वारा चार्ज की गई है ओवरड्राफ्ट पे, इसको माइनस हमको करना है, कम होगी ओवरड्राफ्ट पे चार्ज किया गया है, पे हमको करना है, तो लेस वाले आइटम में हम इसको लिखेंगे interest charge by bank on overdraft 380। उसके बाद फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि निवेश पर ब्याज छह सौ रुपया जो बैंक द्वारा संग्रहित कर खाते में जमा किया गया, ये जो ब्याज है हमको प्राप्त हो रहा है, खाते में हमारे जमा हो रहा है, तो ऐड का ये पॉइंट हो जाएगा और ऐड के कॉलम में हम इसको लिखेंगे interest on investment credited in the passbook but not entered in the cash book 600 से। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि चेक निर्गमित किया गया लेकिन 2150 की राशि का आ, था और ये 31 दिसंबर 2016 के पूर्व भुगतान नहीं किया गया। कुल मिलाकर हम इसका एक जिस तरह से हमने टेबल पे पॉइंट्स देखा था उसके अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत वाला जो पॉइंट है वो आएगा। और क्योंकि अभी तक ये भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हो पाया है तो ये प्लस के कॉलम में आ जाएगा, प्लस यानी कि जुड़ जाएगा और यहाँ पर हम लिखेंगे cheque issued but not presented for payment 2150। Next six point हम देख रहे हैं कि बैंक में जमा किया 1100 जो कि इकतीस दिसंबर 2016 जो इसका एंडिंग एंड टाइम था, जो जब इसको अपना अकाउंट क्लोज करना था वहाँ तक ये संग्रहित नहीं हुआ। तो जैसे कि हमने शॉर्ट में टेबल में देखा संग्रह हेतु भेजे गए चेक भुगतान के लिए असंग्रहित, उस पॉइंट के अंतर्गत ये आएगा। और हमने टेबल में देखा कि इस तरह की जो कंडीशन होती है जब संग्रह हेतु भेजा गया चेक असंग्रहित रहता है तो माइनस का पॉइंट है, घट गया, अभी तक वो संग्रहित नहीं हुआ यानी हमारे अकाउंट में आया नहीं, तो माइनस हम इसको कर देते हैं और लेस कॉलम में हम इसको लिखेंगे cheque deposited but not clear.
और 1100 से हम इसकी एंट्री करेंगे। अब जबकि हमको बैलेंस निकालना है प्लस माइनस का, डिफरेंस हम निकाल लेंगे जो टोटल प्लस की अमाउंट है और माइनस की अमाउंट है उसमें। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि माइनस की जो अमाउंट है वो ज़्यादा है, प्लस की अमाउंट अगर हम उसमें से घटा देते हैं तो जो बैलेंस मिलता है 8830। और यहाँ पे हम ये ध्यान रखेंगे कि हमारा जो बेस है वो है overdraft as per the cash book. जब कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस बताता है यानी कि वो ओवरड्राफ्ट है, और इसको अगर हम बेस मानते हैं तो जो हमारा आंसर आता है उसको हम मानेंगे overdraft as per the passbook, और 8830 से हम उसकी एंट्री करेंगे। रोकड़ बही के डेबिट शेष से जब हम बैंक समाधान विवरण तैयार करेंगे तो उस कंडीशन में किस प्रकार प्लस माइनस का क्या नियम लागू होगा, इसको जानने के लिए हम इस प्रश्न को देखेंगे। निम्नलिखित सूचनाओं से 31 मार्च 2016 को बैंक समाधान विवरण बनाइए। पहला, रोकड़ बही के अनुसार बैंक शेष बारह हजार सात सौ पचास रुपए। दूसरा, 25 दिसंबर को एक हजार रुपए के चेक बैंक में जमा किए गए जिनका संग्रहण 2 जनवरी को हुआ। तीसरा, 26 दिसंबर को विजय को जारी किया गया 2000 रुपए का चेक भुगतान के लिए 4 जनवरी को प्रस्तुत किया गया। पांचवा, एक ग्राहक ने 800 सीधे बैंक में जमा किए जिनकी सूचना 5 जनवरी 2017 को प्राप्त हुई। पांचवा, बैंक ने 700 रुपए बीमा प्रीमियम के दिए जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया। छठवां, बैंक ने ब्याज के पासबुक में 1280 रुपए जमा किए। नेक्स्ट, पासबुक में 760 रुपए बैंक व्यय के डेबिट किए गए। इस प्रश्न में क्योंकि जो हमारा आधार है वो रोकड़ बही के अनुसार डेबिट शेष है, balance as per cash book और डेबिट, तो यहाँ पर क्योंकि हमारे पास दो कॉलम रहते हैं, डिटेल कॉलम और amount column, two twelve thousand seven hundred fifty ये हमारा बेस अमाउंट हो जाएगा जिसे हम फाइनल अमाउंट कॉलम में लिखते हैं। अब हम इसको दो भागों में बांट लेते हैं, ऐड और लेस, और देखते जाते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट ऐड होंगे उनको हम ऐड कॉलम में लिखते जाएँगे और जो पॉइंट लेस होंगे उनको हम लेस कॉलम में लिखते जाएँगे। तो फर्स्ट जो पॉइंट यहाँ पर आया है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को 1000 का चेक इसमें एक इशू किया गया लेकिन उसका कलेक्शन नहीं हो पाया है 2 जनवरी तक। और प्रश्न को अगर हम ध्यान से देखें तो इसका जो RECONCILIATION STATEMENT है वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2016 को बनाना है और अब क्योंकि 2 जनवरी तक इसका संग्रहण नहीं हुआ है, यानी कि ये माना जाएगा कि उस पूरे वर्ष में, जबकि 25 दिसंबर को दिया गया था, दिसंबर तक इसका संग्रहण नहीं हो पाया है और और इस कंडीशन में ये जो अमाउंट है उसको हम लेस के कॉलम में लिखेंगे और यहाँ हम एंट्री करेंगे cheque deposited in but not collected 1000। Next point, third point हम देखते हैं, 26 दिसंबर को विजय को जारी किया गया 2000 का चेक भुगतान के लिए 4 जनवरी तक प्रस्तुत नहीं किया गया, जबकि 31 दिसंबर को इसको प्रस्तुत कर दिया जाना चाहिए था। तो क्योंकि इसमें हम ये मान लेंगे कि निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत, और ऐसी कंडीशन में जबकि निर्गमित चेक भुगतान के लिए अभी तक बैंक पहुँचा नहीं है, और जो बेस है हमारा वो है रोकड़ बही का डेबिट शेष, balance as per cash book debit. तो इस कंडीशन में हम टेबल में देखते हैं कि ये अमाउंट जो है वो इसमें जुड़ जाएगी। तो फर्स्ट पॉइंट हम ऐड का लिखेंगे cheque issued but not presented for payment 2000। Next जो हमारा पॉइंट है जिसमें एक ग्राहक ने सीधे आठ सौ रुपए बैंक में जमा कर दिया है। अब जबकि सीधे आठ सौ रुपए बैंक में जमा कर दिया गया है, बैंक में वो जुड़ गया अमाउंट, तो ये जबकि रोकड़ बही का डेबिट शेष है, तो इस कंडीशन में ये प्लस का पॉइंट है। ऐड कॉलम में हम इसको लिख देंगे direct payment by the customer into bank 800। Next point में हम देख रहे हैं कि बैंक ने सात सौ रुपए बीमा प्रीमियम के दिए, लेकिन इसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया। यानी कि जैसे कि पिछले क्वेश्चंस में हमने देखा कि किस प्रकार बैंक जब किसी, किसी भी किस्त का डायरेक्ट पेमेंट कर देती है तो उस कंडीशन में इसके प्लस माइनस की क्या रूल हम फॉलो करते हैं। और फिलहाल इसके लिए हम सबसे पहले बेस देखते हैं कि किसके आधार पर हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। अब क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारा जो बेस है वो है balance as per cash book, cash book का डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस के आधार पर हम यहाँ पर एंट्री कर रहे हैं। तो लेस का ये कॉलम है क्योंकि डायरेक्ट उसने बैंक ने भुगतान कर दिया, जबकि रोकड़ बही में हमने किसी प्रकार की कोई प्रविष्टि नहीं की, तो यहाँ पर हम इसको लेस कर देंगे और यहाँ हम लिखेंगे insurance premium paid by bank but not entered in cash book, और 1700 जो कि इसके अमाउंट है उससे हम इसकी एंट्री करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं कि बैंक ने ब्याज के बैंक ने ब्याज के पासबुक में बारह सौ रुपये जमा किए, ट्वेल्व हंड्रेड एटी रुपीज क्रेडिट हो रहा है, जमा हो रहा है यहाँ पे, तो ये हमको ध्यान में रखना है क्योंकि जमा हो जा रहा है, आ रहा है हमारे पास, तो प्लस का ये आइटम है। और बेस को भी हमको एक बार ध्यान में रखना है कि बेस क्या है हमारा, तो balance as per cash book debit balance इसका बेस है, तो इसके अकॉर्डिंग हम टेबल में भी देख रहे हैं कि ये प्लस का पॉइंट है और इसको हम ऐड के कॉलम में लिखेंगे interest credited by bank 1280। Next and last point जो है उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि बैंक पासबुक में सात सौ साठ रुपए बैंक व्यय के डेबिट किए गए हैं, डेबिट किए गए हैं, चार्जेस लगाए गए हैं, माइनस हो जाएगा, कम हो जाएगा, डेबिट का पॉइंट है। और रोकड़ बही के अनुसार क्योंकि बेस जो है वो हमारा वो भी डेबिट है, तो ये लेस का पॉइंट है और इसको हम लेस कॉलम में बैंक चार्जेस 760 लिखेंगे। और इस प्रकार जितने भी पॉइंट ऐड लेस के थे वो हमने उसकी यहाँ पर एंट्री कर दी। अब हमारा जो मेन जो बेस था रोकड़ बही का शेष का बारह उसमें हम ऐड का जो कॉलम था उसको सारे को हम प्लस कर देंगे और लेस के कॉलम को जब हम घटा देंगे तो हमारा जो बैलेंस आएगा वो आएगा थ्री थाउज़ेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी और क्योंकि बेस हमने देखा कि बेस जो था वो कैश बुक का डेबिट सेस था तो आंसर जो आएगा इस कंडीशन में वो balance as per passbook credit आएगा। 31 दिसंबर 2016 को मेरी रोकड़ बही में बारह हजार पाँच सौ रुपए का बैंक अधिविकर्ष दिखाया गया। पासबुक से मिलान करने पर निम्नलिखित अंतरों का पता चला। पहला, 27 दिसंबर को 1340 रुपए की रोकड़ तथा चेक बैंक भेज दिए गए, परंतु 230 रुपए के चेक 2 जनवरी को जमा हुए थे तथा एक 45 रुपए का चेक 4 जनवरी को उनके अना उनके द्वारा अनादृत होकर वापस आ गया। दूसरा, 31 दिसंबर के माह में मैंने अपने लेनदारों को 1640 रुपए के चेक निर्गमित किए। इनमें से 1370 रुपए का चेक 5 फरवरी को भुगतान के लिए पेश किया गया। तीसरा, बैंक ने मेरे आदेशानुसार जनवरी माह के निम्नलिखित भुगतान किए। पहला, जीवन बीमा प्रीमियम एक सौ सत्तर रुपए, टेलीविज़न लाइसेंस फ़ीस एक सौ बीस रुपए, ड्राइविंग लाइसेंस फ़ीस बाईस रुपए। चौथा, मेरे बैंक ने 150 अंशों पर लाभांश के एकत्रित किए हैं। पांचवा, मेरे बैंक ने मुझे 150 रुपए की गलत जमा दी है। छठवां, बैंक द्वारा ब्याज काटा गया 125 रुपए। इस प्रश्न में हमको BANK RECONCILIATION STATEMENT 31 दिसंबर 2016 के लिए बनाना है और आधार जो हमारा है वो होगा रोकड़ बही का अधिविकर्ष, यानी कि रोकड़ बही का क्रेडिट बैलेंस बारह हजार पाँच सौ रुपये। तो सबसे पहले हम इसमें ओवरड्राफ्ट या credit balance as per cash book लिखेंगे, मेन जो हमारा अमाउंट कॉलम है उसके अंतर्गत। और अब देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से पॉइंट प्लस होंगे और कौन-कौन से माइनस होंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट पॉइंट को अगर ध्यान से देखें तो यहाँ हमको दिखाई दे रहा है कि टोटल जो है वो 27 दिसंबर को 1340 रुपए की जो रोकड़ है और चेक है वो बैंक में भेज दिया गया, लेकिन 230 रुपए के चेक ऐसे हैं जो 2 जनवरी को जमा किए। यानी कुल मिलाकर ये ये कहना चाह रहा है कि 230 रुपए के चेक अंतिम तिथि तक यानी कि 31 दिसंबर तक प्रस्तुत नहीं किए गए थे, जिन्हें हम टेबल के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हम कहते हैं कि निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत।
Cheque paid into bank but not credited in January या फिर at end of the year ये लिख सकते हैं हम। और क्योंकि यहाँ पर ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि अभी तक प्रस्तुत नहीं हुए हैं, बैंक में अभी तक नहीं गए हैं, तो ये माइनस हो जाएगा ये पॉइंट, यानी कि हम लेस के कॉलम में इसको लिखेंगे cheque paid into bank but not credited in January. 230 से हम माइनस में इसकी एंट्री करेंगे लेस में। और इसी के अंदर हम देख रहे हैं कि एक और पॉइंट दिया गया है इसी में कि पैंतालीस रुपए का एक चेक जो 4 जनवरी को उनके द्वारा अनादृत किया गया, तो इसके भी अमाउंट एंट्री हम देख रहे हैं टेबल में कि अगर कोई चेक जो जमा होने के बाद फिर अनादृत हो, हो जाता है हम तो उसको हम यहाँ पर माइनस करते हैं। कब माइनस करते हैं? अगर कैश बुक का ओवरड्राफ्ट हो यानी कि क्रेडिट बैलेंस हो तो। और इसको हम लिखेंगे cheque paid into bank but dishonoured, और 45 से हम माइनस में इसकी एंट्री करेंगे लेस वाले कॉलम में। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं कि दिसंबर के माह में लेनदारों को भुगतान किया गया सोलह सौ सत्तर रुपए का चेक निर्गमित किया गया और इनमें से 1370 के चेक 5 फरवरी को भुगतान के लिए प्रस्तुत किए गए। कुल मिलाकर ये पॉइंट हमको ये कहना चाह रहा है कि 1370 रुपए का चेक ऐसा था जो कि निर्गमित हुआ लेकिन भुगतान के लिए अप्रस्तुत, यानी issued but not presented for payment, इसके अंतर्गत आएगा। और ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो चेक है ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक प्रस्तुत हो जाना चाहिए था, लेकिन ये 5 फरवरी को प्रस्तुत किया गया। तो क्योंकि अगर हम टेबल देखते हैं और कैश बुक का ओवरड्राफ्ट देखते हैं यानी कि क्रेडिट बैलेंस देखते हैं, तो ये जो पॉइंट है ये प्लस का पॉइंट हो जाता है और प्लस यानी कि ऐड वाले कॉलम के अंतर्गत हम लिखेंगे cheque issued but not presented for payment in January, और 1370 से हम इसकी एंट्री करेंगे। नेक्स्ट एक पॉइंट हम देख रहे हैं जिसमें तीन एक्सपेंसेस दिए गए हैं, लाइफ इंश्योरेंस दिया गया है, टेलीविजन लाइसेंस फीस दी गई है और ड्राइविंग लाइसेंस फीस दी गई है, और ये तीनों ही एक्सपेंसेस जो है वो बैंक के द्वारा सीधे भुगतान किए जा रहे हैं। तो हमने अभी पिछले कई क्वेश्चंस में देखा कि बैंक अगर डायरेक्ट पेमेंट करता है, डायरेक्ट किसी इंस्टॉलमेंट का भुगतान अगर वो पेमेंट अगर वो करता है, तो क्योंकि चार कंडीशंस हमने देखी है, चारों में अलग-अलग रूल्स होते हैं, कहीं प्लस करते हैं कहीं माइनस करते हैं, लेकिन जबकि जो हमारा बेस है वो है क्रेडिट बैलेंस कैश बुक का, तो इस कंडीशन में अगर हम टेबल को ध्यान से देखें तो ये सारे के सारे जो पॉइंट है ये माइनस के पॉइंट है, तो हम लेस में इस पूरी की पूरी अमाउंट को टोटल करके लिखेंगे। Amount paid by bank according to standing instruction, first life insurance premium 170, television licence fees 120, driving licence fees 22 rupees. तो ये माइनस कॉलम में आ जाएगा।
और नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि मेरे बैंक ने 150 यहाँ पर दिया गया अंशों पर लाभांश के लिए एकत्रित किए। अब क्योंकि अंशों पर लाभांश प्राप्त हो रहा है और बेस जो है वो हमारा वो ओवरड्राफ्ट है कैश बुक का तो ये जो पॉइंट है ये भी लेस में चला जाएगा। तो ये जो पॉइंट है ये ऐड हो जाएगा क्योंकि लाभांश हमको यहाँ पर प्राप्त हो रहा है। और उसके बाद तो 150 से हम इसकी एंट्री ऐड कॉलम में करेंगे dividend collected by bank. Next एक पॉइंट दिया गया है, बैंक ने मुझे 150 रुपए की गलत जमा दी। गलती से बैंक ने उसके अकाउंट में डाल दिया, यानी कि उसके अकाउंट में आ गया, तो वो ज़ाहिर सी बात है कि बढ़ ही जाएगा पैसा। और टेबल में, में भी अगर हम देखते हैं तो इस प्रकार की जो त्रुटिपूर्ण राशियाँ आती हैं उसके कंडीशन में ऐड हो जाती है ये बैंक में। तो यहाँ हम ऐड कॉलम में लिखेंगे wrong credited given by bank 150। और नेक्स्ट जो पॉइंट है उसमें बैंक द्वारा ब्याज काटा गया है 125 का, क्योंकि ये चार्ज किया गया है, बैंक से ब्याज लगाया गया है, आ, तो इस कंडीशन में हम इसको माइनस कर देंगे और माइनस कॉलम में हम लिखेंगे इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक 125। अब जबकि हम बेस अमाउंट जो है कैश बुक का क्रेडिट शेयर, उसमें हम प्लस और माइनस दोनों के पॉइंट को अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो बैलेंस जो आता है वो आता है 11,542। और क्योंकि हमारा जो बेस था वो था ओवरड्राफ्ट यानी कि credit balance as per cash book, तो अब यहाँ पर जो आंसर आएगा वो हो जाएगा overdraft debit balance as per passbook. Shri Murali की पासबुक के अनुसार अधिविकर्ष बीस हजार रुपए है। 31 दिसंबर 2016 के लिए बैंक समाधान विवरण बनाइए। पहला, पासबुक के अनुसार नाम किए गए बैंक शुल्क पाँच सौ रुपए। दूसरा, 2500 रुपए के चेक जो रोकड़ बही में तो अभिलिखित हुए पर जमा के लिए बैंक नहीं भेजे गए। तीसरा, ग्राहक से सीधे प्राप्त भुगतान चार हजार छह सौ रुपए। चौथा, निर्गमित चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए छह हजार नौ सौ अस्सी रुपए। पांचवा, बैंक द्वारा जमा पर ब्याज सौ रुपए। छठवां, जीवन बीमा के किश्त का भुगतान बैंक द्वारा किया गया दो हजार पाँच सौ रुपए। सातवां, जमा किए गए चेक जिनका संग्रहण नहीं हुआ तीन हजार पाँच सौ रुपए। यहाँ पर इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि बैंक समाधान विवरण तैयार करने का जो हमारा आधार है वो है पासबुक के अनुसार अधिविकर्ष बीस हजार। तो जबकि पासबुक के अनुसार अधिविकर्ष बीस हजार रुपया दिया गया है, इस कंडीशन में इसको हम सबसे पहले क्योंकि अधिविकर्ष है ये, इसलिए इसको हम माइनस आइटम में लिखेंगे, अधिविकर्ष को हम टोटल आइटम में लिखेंगे बेस मानकर। और आइए देखते हैं कि इसमें किस किस चीज़ों को हमको प्लस और किसको माइनस करना है। तो सबसे फ़र्स्ट पॉइंट जो है, इसके अंतर्गत हम देख रहे हैं कि पासबुक का जो डेबिट किया गया बैंक शुल्क है वो है 500। अब क्योंकि पासबुक के अनुसार ये नामे किए गए डेबिट शुल्क है, टेबल में हमने देखा कि इस कंडीशन में अगर बेस पासबुक का अधिकर्ष है तो ये जो पॉइंट है ये इसमें जुड़ जाता है। तो यहाँ पर हम इसको ऐड कॉलम में लिखेंगे और यहाँ हम लिखेंगे bank charges debited in the passbook 500। उसके बाद सेकंड हम देख रहे हैं कि 2500 का एक चेक था जो कैश में हम उसकी एंट्री कर दी हमने कैश अकाउंट में, लेकिन हमने उसको बैंक नहीं भेजा अभी तक। तो इस कंडीशन में अभी तक वो बैंक में डिपॉजिट नहीं हो पाया है, लेकिन कैश बुक में उसकी एंट्री हो गई है। तो ऐसे कंडीशन में हम टेबल में देख रहे हैं कि अगर चेक कैश बुक में एंट्री हो गई है किसी चेक की, लेकिन बैंक अभी वो नहीं भेजा गया है, और अगर पासबुक का अधिविकर शेष बेस है तो इस कंडीशन में हम इसको ऐड कर देते हैं। और यहाँ हम लिखेंगे cheque recorded in the cash book but not sent for collection, और 2500 से हम इसको प्लस में लिखेंगे। उसके बाद हम देख रहे हैं थर्ड पॉइंट में ग्राहक से सीधे प्राप्त हुए भुगतान, received payment directly from customer. अब इस कंडीशन में क्योंकि ग्राहक से सीधे हमको ये प्राप्त हुआ है, किसी प्रकार से पासबुक में कोई प्रभाव इसका नहीं पड़ रहा है, तो यहाँ पर क्योंकि पासबुक को का ओवरड्राफ्ट जो है उसको हम आधार मानकर बना रहे हैं, तो इस कंडीशन में ये जो पॉइंट है माइनस हो जाएगा, क्योंकि किसी प्रकार की कोई बैंक की राशि में वृद्धि नहीं हुई है। और यहाँ हम लिखेंगे less amount directly paid by customer in the bank, four thousand six hundred से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे कि निर्गमित चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए, अभी तक वो बैंक में नहीं गए हैं, उन पे पेमेंट नहीं मिली है। और दूसरी बात, आधार क्या मान रहे हैं हम कि पासबुक का अधिविकर शेष है। अब जबकि पासबुक का अधिविकर शेष होता है तो ऐसी दशा में अगर निर्गमित चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत अभी तक नहीं हुए हैं उनको हम घटा देते हैं, क्योंकि अभी तक वो बैंक को प्राप्त नहीं हो पाए हैं, उनकी राशि बैंक में जमा नहीं हो पाई है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे less cheque issued but not presented for payment six thousand nine hundred eighty. Next point में हम देख रहे हैं कि बैंक द्वारा जमा पर ब्याज है वन हंड्रेड रुपीज, ये क्रेडिटेड किया गया है, इसको क्रेडिट किया गया है, जमा पर ब्याज है प्राप्त होगा। तो यहाँ पर क्योंकि बैंक इसको अलाउ कर रहा है, बैंक द्वारा ब्याज ये प्राप्त हो रहा है, तो और उस कंडीशन में अगर बेस जो है वो overdraft as per the passbook दिया है क्वेश्चन में, तो यहाँ पर इसको हम माइनस कर देंगे। और टेबल को हम फॉलो करते चलेंगे। एक्चुअली क्यों माइनस किया जा रहा है, क्यों प्लस किया जा रहा है, इसमें हमने चार दशाओं को जैसे कि वीडियो में देखा था कि चार अलग-अलग दशाएँ होती हैं, जबकि रोकड़ बही का डेबिट शेष होता है, रोकड़ बही का क्रेडिट शेष होता है, साथ में पासबुक का डेबिट शेष और पासबुक का क्रेडिट शेष होता है। और चारों ही दशाओं में जो नियम होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत होते चलते हैं।
फ़िलहाल सबके पीछे एक कुछ ना कुछ लॉजिक है कि क्यों उसको हमने प्लस किया और क्यों माइनस किया। आ, लेकिन हमने साथ में टेबल को भी देखा और टेबल के आधार पर आ, जो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस है उनको तैयार करना काफ़ी आसान हो जाता है। तो हम इसके पीछे के कारण को भी ध्यान में रखें कि क्यों प्लस और क्यों माइनस किया गया और माइनस करना है या प्लस करना है टेबल के अकॉर्डिंग हम इसको भी समझें। तो बहुत आसानी से हम इसके क्रियात्मक प्रश्नों को भी हल कर लेंगे। फ़िलहाल यहाँ पर हम टेबल को फॉलो करते चल रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग हम प्लस और माइनस को अलग अलग कर रहे हैं। जैसे कि अब सिक्स पॉइंट में हम देख रहे हैं कि जीवन बीमा की जो किस्त है उसका भुगतान बैंक के द्वारा किया गया। तो ये पॉइंट हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा और टेबल में भी हमने देखा कि अगर बैंक किसी भी प्रकार की कोई किस्त का भुगतान करता है तो सबसे पहले तो हमको बेस देखना होता है कि किस बेस पे हम प्लस माइनस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो हमारा बेस है वो है overdraft as per the passbook. तो इस कंडीशन में ये जो अमाउंट है जिसका भुगतान डायरेक्ट बैंक ने कर दिया है, हमारे पास से किसी प्रकार का कैश नहीं गया है तो ये यहाँ पर अमाउंट जो है वो ऐड हो जाती है। और यहाँ हम इसके लिए लिखते हैं add L I C insurance premium paid by the bank 2500 से हम इसकी एंट्री प्लस आइटम में करेंगे। नेक्स्ट जो है वो है जमा कराए गए चेक जिनका संग्रहण नहीं हुआ, जिसके बारे में हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा कि इस तरह का जो पॉइंट आता है उसे हम शॉर्ट में लिखते हैं संग्रह हेतु भेजे गए चेक असंग्रहित। और अब आप जब टेबल देख रहे हैं तो आप इसमें देख रहे हैं कि अगर पासबुक का ओवरड्राफ्ट बैलेंस है इसमें और इस कंडीशन में अगर संग्रह हेतु भेजे गए चेक असंग्रहित रह जाते हैं, cheque deposited with the bank but not collected, इस तरह का पॉइंट दिया गया है, तो ये सीधे सीधे इसमें ऐड हो जाता है और ऐड हम इसको कर देंगे cheque deposited but not cleared. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक अगर एक सरसरी निगाह से देखा जाए तो प्लस का जो आइटम है उसके अमाउंट जो है टोटल वो कम है, माइनस का जो टोटल है वो ज्यादा दिख रहा है। अब हम जो हमारा मेन बेस था उसमें से प्लस माइनस की कैलकुलेशन अगर कर लेते हैं तो हमारा आंसर आता है 22,680 और क्योंकि जो हमारा बेस था वो था overdraft as per the passbook, तो आंसर जो हमारा आएगा वो हो जाएगा overdraft as per the cash book. निम्नांकित विवरण से मेसर समीर ब्रदर्स का बैंक समाधान विवरण 31 दिसंबर 2016 को तैयार कीजिए। फर्स्ट, 31 दिसंबर 2016 को पासबुक के अनुसार अधिविकर्ष 13,880। सेकंड, बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज जो अभी तक रोकड़ बही में नहीं लिखा गया है 240। थर्ड, बैंक व्यय जो अभी तक रोकड़ बही में नहीं लिखे गए हैं 60। फोर्थ, बैंकों को दिए गए चेक जिनका भुगतान अभी तक नहीं हुआ है 5300।
फिफ्थ, बैंक में जमा कराया गया चेक जो अभी तक संग्रहित नहीं हुए हैं 4340। सिक्स, फर्स्ट नवंबर 2016 को बट्टे पर बैंक से भुनाया गया एक प्राप्त बिल 31 दिसंबर 2016 को अनादृत हो गया 2000। सेवेंथ, एक हजार रुपए का एक चेक रोकड़ पुस्तक के डेबिट पक्ष में लिखा गया किंतु बैंक भेजना भूल गए। इस प्रश्न में हम जो देख रहे हैं, हमारे जो कैलकुलेशन है BANK RECONCILIATION STATEMENT के अंतर्गत, उसका जो बेस है वो है ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। अब अगर हम टेबल देखें, इस कंडीशन में हमको सिर्फ टेबल का जो column overdraft as per passbook है केवल उसको फॉलो करना है, उसको हमको ध्यान देना है और उसके अकॉर्डिंग हमको देखना है कि कौन-कौन सी चीजें प्लस होंगी और कौन-कौन सी चीजें माइनस होंगी यहाँ पर। तो सबसे फर्स्ट हमारा जो पॉइंट है, पहले सबसे पहले तो हम ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक को नेट अमाउंट कॉलम में लिख लेंगे 13,880। और अब हम टेबल में देख रहे हैं कि बहुत सारी चीजें जो पासबुक के क्रेडिट शेष के आधार पर प्लस होती थी वो सब अब माइनस हो जाएँगी और जो माइनस होती थी वो सब अब प्लस हो जाएँगी। अब इस कंडीशन में जो फर्स्ट हमारा पॉइंट आएगा वो आएगा बैंक अधिविकर्ष पर ब्याज जो अभी तक रोकड़ बही में नहीं लिखा गया, यानी हमको ओवरड्राफ्ट पे ब्याज तो है लेकिन अभी तक हमने कैश बुक में उसकी एंट्री नहीं की है और ऐसी कंडीशन में अब हम उसकी एंट्री करेंगे यानी कि प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर हम प्लस कॉलम यानी कि ऐड कॉलम में सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट 240। थर्ड पॉइंट में कहा गया है कि बैंक व्यय जो अभी तक रोकड़ बही में नहीं लिखे गए हैं, कुछ बैंक एक्सपेंसेस हुए रोक, लेकिन रोकड़ बही में अभी तक नहीं लिखे गए, तो अब हम उनको प्लस कॉलम में लिख देंगे यानी कि इसमें प्लस कर देंगे। तो यहाँ हमारी एंट्री हो जाएगी बैंक चार्जेस सिक्सटी रुपीज। नेक्स्ट जो पॉइंट है उसमें दिया गया है ग्राहक को दिया गया चेक जिनका भुगतान अभी तक नहीं हुआ, यानी कि संग्रह हेतु भेजे गए चेक जो यानी कि निर्गमित जो चेक है वो अभी तक भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए हैं। और ऐसी कंडीशन में हम टेबल में देख रहे हैं कि अगर ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक जो है वो बेस है तो ऐसी कंडीशन में ये जो पॉइंट है cheque issued but not presented for payment, ये जो पॉइंट है ये माइनस हो जाता है। तो हम अब इसको माइनस के कॉलम में लिख देंगे 5300। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं बैंक में जमा कराए गए चेक जो अभी तक संग्रहित नहीं हुए 4340, यानी कि संग्रह हेतु भेजे गए चेक असंग्रहित, इस टॉपिक के आधार पर हम इसकी एंट्री करेंगे। और या फिर cheque deposited but not collected 4340 से। ये क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जबकि ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक है तो उस कंडीशन में ये आइटम जो है वो ऐड हो जाता है, प्लस का आइटम है ये, तो ऐड कॉलम में हम इसको लिख देंगे cheque deposited but not collected 4340।
नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि डिस्काउंटेड बिल जो है वो डिसऑनर्ड हो गया, अनादृत हो गया, और क्योंकि वो जो चेक था उस हमको ये देखना रहता है कि किस तरह का वो चेक था, तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिया गया है कि बट्टे पर भुनाया गया था, वो विपत्र भुना लिया गया था और उसके बाद वो अनादृत होता है। तो क्योंकि भुनाया गया जो बिल है वो अनादृत हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में वापस ये आ जाएगा और जुड़ जाएगा, यानी कि प्लस हो जाएगा, प्लस का आइटम है। और इस कंडीशन में हम dishonored of discounted bill two thousand जो है उसको हम ऐड कॉलम में लिखेंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा उसमें एक हजार रुपए का एक चेक है जो रोकड़ पुस्तक के डेबिट में लिखा, लेकिन बैंक भोज, लेकिन बैंक भेजना हम उसको भूल गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में भूल गए हैं, अभी तक हमने नहीं किया है, तो अब हम उसको ऐड कर देंगे। तो ऐड के कॉलम में ये पॉइंट आ जाएगा, cheque debited in the cash book but not omitted to be bank, और वन थाउजेंड से हम ऐड साइड में इसकी एंट्री कर देंगे। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो मेन हमारा जो बेस था 13,880, उसमें जो प्लस के हैं वो तो बहुत सारे पॉइंट है और माइनस का केवल एक पॉइंट है। तो इसकी कैलकुलेशन जब हम कर लेंगे प्लस माइनस की, तो जो हमारा बैलेंस बचता है वो आएगा 11,540। और क्योंकि बेस जो था बनाने का वो था ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक, तो आंसर जो आएगा वो हो जाएगा overdraft as per cash book. और 11,000 और 11,540 से हम इसकी एंट्री कर लेंगे।